और फिर्ट गाडियन में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि बालों में गरम सर्सो के तेल के माले इसके क्या-क्या फाइदे हैं तो सर्सो का तेल लगबग सभी गरों में खाना पकाने के लिए किया जाता है खास करके नौर्थ के साइड में बहुत से लोग सर्सो के तेल को बालों में प्रियूख करते हैं ये तेल बालों के लिए अत्यांद फाइदे मन माना जाता है अगर बाल रुखे, दो मुहे, बेजान और उनमें रूसी है तो सर्सो के गरम तेल की माली से इन समस्याओं से निजाद पाए जा सकता है सरसो की तेल में विटाइमिक A होता है जो कि Hair Growth के लिए अच्छा माना जाता है घने लंबे बालों के लिए आपको सरसो का तेल लगाना चाहिए बाजवारू तेल आप छोड़ दे आपके बालों में या तो नारियल तेल या फिर सरसो का तेल ही लगाना चाहिए तो आईए हम आपको बताते हैं कि गरम सरसो के तेल लगाने से क्या फायदे होते हैं पहली बार तो यह बालों को जढ़ने से रूपते हैं क्या आप जानते हैं कि कभी कबार जिंक की कमी की वज़े से भी बाल जखते हैं सरसो के तेल में जिंक पाया जाता है इसलिए हफ्वते में एक बार कम से कम आप सर्सू के गरम तेल की मालेश करें फिर दूसरा फायदा इससे बाल बढ़ते हैं सर्सू के तेल में ओमेगा थी और विटैमिन्स होते हैं जो बालों की जड़ों को मजबूती परदान करते हैं फिर ये दो मुहे बाल जो होते हैं, उसे ये ठीक करते हैं, बालों में सही मात्रा में तेल ना लगाने की वज़े से बाल दो मुहे होने लगते हैं, लेकिन सरसो के गरम तेल से ये जो समस्या है वो दूर हो जाती है, फिर रूखे बालों के लिए काफी फाइदे मन दे, एक चमच नारियल तेल में तीन चमच सर्सों का तेल मिक्स करके लगाएं, इससे बालों को मसाज करें, और आदे घंटे के बाद फिर सर को दोलें, इससे आपके बालों में चमा कई गें, फिर बालों की सफेदी को ये दूर करता है, अपने सफेद बालों को सर्सों के गरम ते इसे मालिश करें इसे आपके सर की जी रूसी है वो दूर हो जाएगी तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दिछेंगे